हेलो बच्चों, आप सभी को नमस्कार। स्टूडेंट्स, ट्वेल्थ Accountancy में हम फर्स्ट यूनिट साझेदारी के मूल तत्व पढ़ रहे हैं और साझेदारी के मूल तत्व के अंतर्गत सबसे महत्वपूर्ण खाता होता है लाभ हानि नियोजन खाता, जिसे हम लाभ हानि समायोजन वितरण खाता भी कहते हैं। स्टूडेंट्स, साझेदार वर्ष भर व्यापार करते हैं और वर्ष भर व्यापार करने के बाद जो उनको प्रॉफिट होता है उस प्रॉफिट को आपस में बांटने के लिए लाभ हानि नियोजन खाता बनाया जाता है। अभी तक हमने अलग-अलग टाइप से कई प्रकार से लाभ हानि नियोजन खाता बनाना सीखा। यहाँ तक कि एग्जाम में जितने भी टाइप के क्वेश्चन आते हैं वो मैंने इसके पहले वाली क्लासेस में आप लोगों को बताया कि किस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं और उनको किस प्रकार से किया जाता है। क्योंकि इसी, इस यूनिट में सबसे महत्वपूर्ण यदि कोई चैप्टर है तो, अ, अकाउंट है, खाता है, तो वह है profit and loss appropriation account या लाभ हानि नियोजन खाता या लाभ हानि वितरण खाता। आज की जो क्लास है वो वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन की है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास है। क्यों? उसके पीछे का कारण ये है कि 2022 से लगाकर, मतलब गत वर्ष से लगा करके उसके पहले वाले सालों में जितने भी लाभ हानि नियोजन खाते से रिलेटेड जो प्रश्न आए हैं वो प्रश्न हम ईयर वाइज करने वाले हैं। 2022 में कौन सा क्वेश्चन आया, 2021 में कौन सा क्वेश्चन आया, बोर्ड एग्जाम में 20 में कौन सा क्वेश्चन आया, ये हम पीछे चलते जाएँगे। आप जो लास्ट फाइव ईयर के बोलते हो ना कि लास्ट फाइव ईयर, कई लोग बोलते हैं कि पिछले पाँच साल के Question Paper हल कर लो, तो पिछले पाँच के हम सात साल आठ साल के पेपर देख लेंगे कि उनमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आए हैं, किस टाइप के आए हैं और अभी तक हमने जो सवाल किए हैं वो हम कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। आप सभी का Chouhan Academy Khandwa में welcome है और जो नए बच्चे हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें। स्टार्ट करें आज की हमारी क्लास। देखिए, गत वर्ष बोर्ड परीक्षा या ना फाइनल एग्जाम के पेपर लेकर आया हूं मैं। गत वर्ष बोर्ड परीक्षा प्रश्न पत्र दो हज़ार बाईस, 2022 में कौन सा प्रश्न आया था लाभ हानि नियोजन खाते से, जो हमने पहली यूनिट अभी पढ़ ली है। तो इसमें ये क्वेश्चन आपके सामने दिया है, 2022 में कौन सा क्वेश्चन आया था। देखिए, कुमुद, सुमुद तथा कीर्ति, ये तीन पार्टनर हैं। इन्होंने एक अप्रैल दो हज़ार सोलह, एक अप्रैल दो हज़ार सोलह को साझेदारी प्रारंभ की। इनकी साझेदारी की जो स्टार्टिंग तारीख क्या है, एक अप्रैल 2016। उनका लाभालाभ अनुपात है चार अनुपात तीन अनुपात तीन, मतलब वो जो भी लाभ होगा उस लाभ को चार तीन तीन में बांटेंगे। कुमुद ने व्यक्तिगत रूप से कीर्ति को गारंटी दी है। ये कुमुद जो पार्टनर है इसने कीर्ति को गारंटी दी है।
अब क्या गारंटी दी है कि पूंजी पर पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज लगाने के बाद, पूंजी पर पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज लगाने के बाद उसका लाभ का भाग चालीस हजार रुपये से कम किसी भी वर्ष में नहीं होगा। मतलब वर्ष के दौरान जो लाभ कीर्ति को मिलने वाला है वो कम से कम उसको चालीस हजार जरूर मिलेगा, और चालीस हजार रुपये से कम यदि मिलता है तो वह कौन देगा? वह कुमुद जो है वो उसको कुमुद को देना है। ठीक है, कुमुद कीर्ति को देगी। तो यहाँ पर अब हम इस क्वेश्चन को, उनकी पूंजी दी गई है तीन लाख, दो लाख और एक लाख पचास हजार रुपए। इकतीस मार्च 2017 को समाप्त होने वाले वर्ष का लाभ एक लाख साठ हजार रुपए है। लाभ हानि नियोजन खाता बनाइए। तो कुमुद ने कीर्ति को गारंटी दे दी कि तेरे को चालीस हजार रुपये कम से कम लाभ होगा, यदि कम मिला तो मैं दूंगी, ऐसा उसने उसको वचन दे दिया है। अब हमें यहाँ लाभ हानि नियोजन खाता बनाना है तो सबसे पहले जो लाभ हुआ है वर्ष के दौरान एक लाख साठ हजार रुपये, इसमें से हम इनकी पूंजी पर पाँच प्रतिशत ब्याज देंगे, बचा हुआ लाभ तीनों में चार तीन तीन में बांट देंगे। और यदि देखेंगे कीर्ति को चालीस से कम मिलता है तो कुमुद के खाते में से हम उसको माइनस करके उसमें जोड़ देंगे, क्योंकि इस टाइप का पहला क्वेश्चन हम कर चुके हैं। कल की क्लास में मैंने आप लोगों को बताया था, है ना, 2022 में ये क्वेश्चन आया था। बहुत ईजी क्वेश्चन है, है ना, पर हमें भाई एक बार हम यदि उसको समझ गए तो सरल है, नहीं समझे तो कठिन है। चलिए बनाएंगे हम profit and loss appropriation account. जिस प्रकार से एग्जाम में उसको किया जाएगा उसी प्रकार से मैं आप लोगों को बताऊंगा। ये 2022 का है, है ना, कि भाई एग्जाम में किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं वो आप लोगों के लिए अब ये जो क्लास है बहुत आईएमपी होने वाली है, क्योंकि इसमें आपको चार नंबर का ये क्वेश्चन जरूर आएगा। 101% मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि चार नंबर का एक क्वेश्चन आएगा। Profit and loss appropriation account, ये हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों बच्चों के लिए है। आपको हिंदी में करना हो तो हिंदी वाला बच्चा भी इंग्लिश में अकाउंट कर सकता है, है ना, हिंदी मीडियम वाला बच्चा भी इंग्लिश में अकाउंट को कर सकता है, इसमें कोई समस्या नहीं है। इसके बाद में है For the year ending thirty first December दो हज़ार सत्रह, है ना? यहाँ दिसंबर नहीं आएगा, यहाँ आएगा मार्च सोलह और सत्रह, क्योंकि एक अप्रैल 2016 से शुरू हो गया तो 31 मार्च 2018 को समाप्त होगा। डेबिट क्रेडिट, चलिए ठीक, ये हमने जमा लिया। सबसे पहले क्रेडिट साइड में लिखेंगे आप बैलेंस ब्राउट डाउन, बैलेंस लेकर आए। किसका बैलेंस लेकर आए आप? नेट प्रॉफिट, शुद्ध लाभ लाया गया। कहाँ से? लाभानी खाते से लेकर के आए हम। कोई से भी पूरा दूसरे खाते से जब अगले खाते में शेष लाया जाता है तो बैलेंस ब्राउट डाउन लिखा जाता है। कितना है वर्ष का लाभ? एक लाख साठ हजार रुपये, ये लिख दिया। अब इसमें सबसे पहले क्या करना है, तीनों साझेदारों को उनकी पूंजी पर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, कौन है? कुमुद, सुमुद और कीर्ति, तीन पार्टनर है, कुमुद, सुमुद और कीर्ति। अब इनकी कैलकुलेशन कर लेते हैं। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, कुमुद की कैपिटल कितनी है? तीन लाख, और कितने प्रतिशत ब्याज देना है? पाँच प्रतिशत। तीन लाख गुणित पाँच बटे सौ, तो तीना पंजे पंद्रह हजार रुपये। इसके बाद में सुमुद, सुमुद की पूंजी कितनी है? दो लाख। आप डायरेक्ट भी निकाल सकते हो या ऐसी गणना करके भी दिखा सकते हो। दो पंजे दस। और कीर्ति, कीर्ति की पूंजी कितनी है? एक लाख दस हजार गुणित पाँच बटे सौ, तो पंद्रह पंजे पिचहत्तर सौ। ठीक, पंद्रह हजार, दस हजार, सात हजार पाँच सौ। यहाँ लिखेंगे पंद्रह, दस, सात हजार पाँच सौ, पच्चीस और सात बत्तीस हजार पाँच सौ। अब प्रश्न में भाई अब क्या दिया है, लाभ दिया है, पूंजी पर ब्याज देना है, बचा हुआ लाभ चार तीन तीन में बांटना है। प्रश्न ही हो गया, क्योंकि यहाँ ना तो किसी को कोई वेतन देना है, ना कोई कमीशन देना है, कुछ नहीं करना है। कितना है, एक लाख साठ हजार। अब एक लाख साठ हजार में से बत्तीस पाँच सौ माइनस करो, एक लाख साठ हजार माइनस बत्तीस पाँच सौ, दस में से पाँच गया पाँच, नौ में से दो गया सात, पाँच में से तीन गया दो, एक लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ। ये आ गया हमारा प्रॉफिट। अब यही प्रॉफिट जो है ये कहाँ जाता है, Transfer to partners capital account. भाई साझेदारों के पूंजी खातों में हम इसको हस्तांतरित कर देते हैं, तो बांटना तो पड़ेगा ना। तो सबसे पहला कौन है, कुमुद, फिर है सुमुद और फिर है कीर्ति। कुमुद, सुमुद और कीर्ति। अब इस प्रॉफिट को हमें बांटना है, तो चलिए प्रॉफिट को बांट लेते हैं। कितना आया प्रॉफिट, एक लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ, ये लाभ आया है। अब ये लाभ जो है किस अनुपात में बटेगा, चार तीन तीन। ये उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है। जो भी लाभ होगा उस लाभ को वो किस अनुपात में बांटने वाले हैं, चार अनुपात तीन अनुपात तीन में बांटने वाले हैं। अब एक लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ रुपये है, उसमें कुमुद का कितना हिस्सा होगा, एक लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ गुणित कुमुद का कितना हिस्सा है, चार, और टोटल हिस्से कितने हैं, चार तीन सात और तीन दस। ठीक, ये जीरो से जीरो कट गया, चार शून्य शून्य, चार पंजे बीस, चार सात अट्ठाईस, दो तीस, चार दोनों आठ, तीन ग्यारह, चार एकम चार और एक पाँच, इक्यावन हजार। सुमुद को कितना मिलेगा, एक लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ गुणित सुमुद का हिस्सा है तीन बटे दस, तो कितनी बार कटा, जीरो काट दिया, तीन शून्य शून्य, तीन पंजे पंद्रह, तीन सात इक्कीस और एक बाईस, तीन दोनों छः और दो आठ, तीन एकम तीन, अड़तीस हजार दो सौ पचास। अब यहाँ पर आप कुमुद को भी इसी प्रकार से लिख सकते हो, लेकिन सुमुद और कीर्ति जो है दोनों का तीन तीन है, इसका मतलब आप कीर्ति का भी अड़तीस हजार दो सौ पचास रुपये लिख सकते हो, क्योंकि जितना हिस्सा सुमुद का है उतना ही हिस्सा कीर्ति का है, उसको निकालने की आपको जरूरत नहीं है, दोनों को बराबर बराबर मिलने वाला है। इक्यावन हजार रुपये इसको मिला, अड़तीस हजार दो सौ पचास रुपये इसको मिला और अड़तीस हजार दो सौ पचास रुपये इसको मिला। ठीक, यहाँ तक तो आपने कर दिया, लेकिन प्रश्न में एक शर्त ये दी हुई है कि कुमुद ने व्यक्तिगत रूप से कीर्ति को गारंटी दी है कि कीर्ति को वर्ष के दौरान कितना लाभ मिलेगा, चालीस हजार रुपये का लाभ जरूर मिलेगा, इससे कम लाभ नहीं मिलने वाला। इसका मतलब क्या हुआ कि उसको अड़तीस हजार दो सौ पचास रुपये मिल रहे हैं, जबकि गारंटी कितने की दी गई है, गारंटी तो उसको चालीस हजार की दी गई है। कितना कम मिल रहा है उसको, सत्रह सौ पचास रुपये, सत्रह सौ पचास रुपये कम मिल रहा है। अब ये सत्रह सौ पचास रुपये हम इसके अकाउंट में जोड़ते हैं, इसके कीर्ति के, तब जाके चालीस हजार होता है, ठीक है ना। अब ये सत्रह सौ पचास आप कहाँ से लाओगे, तो प्रश्न में क्या दिया है, सत्रह सौ पचास रुपये कौन देगा, सत्रह सौ पचास रुपये कौन देने वाला है, कुमुद ने गारंटी दी है, तो सत्रह सौ पचास रुपये कुमुद के खाते में से हम माइनस करने वाले हैं। सत्रह सौ पचास हम कुमुद के खाते में से माइनस कर देंगे, तो उनपचास हजार दो सौ पचास रुपये कुमुद का, अड़तीस हजार दो सौ पचास रुपये सुमुद का और चालीस हजार रुपये किसका है, कीर्ति का। तीनों को यदि आप जोड़ोगे तो ढाई और ढाई पाँच सौ, आठ दोनों सोलह और एक सत्रह, चार तीन सात चार ग्यारह और एक बारह, ये एक लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ रुपये होता है, बराबर। अब हम यहाँ लिख सकते हैं। अब आप यहाँ पर उसको थोड़ा डिटेल में भी दिखा सकते हो। कैसे दिखा सकते हो मैं आपको फिर से बता देता हूँ। मैं लिखने के पहले आप उसको इस प्रकार से दिखा सकते हो। इक्यावन हजार माइनस सत्रह सौ पचास इक्वल टू उनपचास हजार दो सौ पचास। ये कुमुद का, सुमुद का तो अड़तीस हजार दो सौ पचास है ही, और कीर्ति का अड़तीस दो सौ पचास प्लस सत्रह सौ पचास is equal to forty thousand. ये आपको यहाँ अंदर लिखना पड़ेगा। भले ही आप इधर रफ कार्य करें, लेकिन यहाँ पर आपको ये दिखाना पड़ेगा कि कुमुद के खाते में से आपने 1750 माइनस किया तो कुमुद को कितना मिल रहा है, उनपचास हजार दो सौ पचास। सुमुद को कोई फर्क नहीं पड़ा। कीर्ति को अड़तीस दो सौ पचास मिल रहे थे तो हमने कुमुद के खाते में से 1750 जो माइनस किए हैं वो 1750 कीर्ति के खाते में जोड़ देंगे तो टोटल हो जाएगा चालीस हजार रुपये। ठीक है, ये उसका वचन पूरा हो गया कि भाई उसको कम से कम चालीस हजार रुपये मिलेगा। इसी टाइप के क्वेश्चन मैंने कल भी करवाए थे आप लोगों को, है ना, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन है जो कि आते ही हैं एग्जाम में। आप लोगों को अभी मैं और पीछे जो सवाल करवाने वाला हूँ उनमें आपको इसी टाइप के क्वेश्चन बार बार रिपीट होने वाले हैं, है ना। तो ये 2022 का क्वेश्चन था, 2022 में ये आया था, है ना, ये 2022 में आया था, ये लास्ट ईयर 2022 में बोर्ड परीक्षा में, 2022 बोर्ड परीक्षा में ये क्वेश्चन आया था। अब जो आपकी एग्जाम होगी 2023 में होगी। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, 2021 वाला देखते हैं।
2022 का तो आपने देख लिया, 2021 वाला देख लो कि 2021 में क्या आया था, है ना भाई। क्योंकि पेपर में जो क्वेश्चन का पैटर्न देख करके ही हम उसका अंदाजा लगा सकते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और हमने ये सब क्वेश्चन मैं पहले करा चुका हूँ, इसके पहले के जो 10 वीडियो हैं उसमें मैं आपको ये सारी चीज़ें करवा चुका हूँ। देखो, अमन और अंकित एक फर्म में तीन अनुपात दो में लाभ बांटने वाले साझेदार हैं। दो पार्टनर है अमन और अंकित, उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशो तीन अनुपात दो है। अमन ने फर्म को अट्ठारह हजार रुपये का ऋण 1 जुलाई 2016 को दिया। भाई अमन जो है उसने फर्म को ऋण दिया है, अट्ठारह हजार रुपये का ऋण दिया, और कब दिया? 1 जुलाई 2016 को। बस इसको आपको अंडरलाइन करना है। साझेदारी संलेख, भाई साझेदारी संलेख महत्वपूर्ण होता है। साझेदारी संलेख ऋण पर ब्याज के संबंध में मौन है। मौन है मतलब कि साझेदारी संलेख में ऋण पर कितने प्रतिशत ब्याज दिया जाएगा इसके बारे में कोई उल्लेख नहीं है। अब भैया यहाँ पर जो है विवाद की स्थिति बन सकती है। अमन बोलेगा कि मैंने जो ऋण दिया है उस पर तो मुझे 25% ब्याज चाहिए, तो क्या उसको हम दे देंगे? क्योंकि साझेदारी में तो कोई आपने संलेख जब साझेदारी स्टार्ट करी थी, साझेदारों के बीच में जो समझौता हुआ था उसमें आपने ऋण के संबंध में, ऋण पर ब्याज के संबंध में कोई शर्त नहीं रखी। अब अमन ने जब अट्ठारह हजार रुपये फर्म को ऋण दिया तो वो आपसे फर्म से 25% ब्याज मांग रहा है, तो ये देना उचित है क्या? आप ऐसी कंडीशन में फर्म की पुस्तकें 31 दिसंबर को बंद होती है, अमन को फर्म द्वारा देय ब्याज की गणना कीजिए। आप अमन को कितने परसेंट ब्याज देंगे? सीधा सीधा है, जब समझौते में, साझेदारी समझौते के अभाव में भारतीय साझेदारी अधिनियम 1932 के अनुसार साझेदार द्वारा फर्म को दिए गए ऋण पर 6% वार्षिक की दर से ब्याज दिया जाता है। बस 6% वार्षिक। तो अमन को जो ऋण पर ब्याज कितना निकलेगा? 6% वार्षिक, मतलब 12 महीने का 100 का 6 रुपया। तो उसने तो कब ऋण दिया है? 1 जुलाई 16 को, और 31 दिसंबर को खाते बंद हो रहे हैं, तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, 6 महीने का देना उसको। अट्ठारह हजार का 6% 12 महीने का, उसका 6 माह का निकाल लो, आधा कर दो, वो 6 महीने का निकाल आएगा। ठीक है, अब हमको यहाँ पर आपको खाता नहीं बनाना है, इस प्रश्न के अंदर आपको अकाउंट नहीं बनाना है। इस प्रश्न में उन्होंने क्या बोला है? अमन को फर्म द्वारा देय ब्याज की गणना कीजिए। अमन को फर्म के द्वारा कितना ब्याज दिया जाएगा, हमें यहाँ पर ब्याज की गणना करना है बस। आप कितना ब्याज देंगे भैया अमन को, यही करके बता दूं क्या?
चलिए यही करते हैं हम। कितना दिया जाएगा? ऋण पर ब्याज की गणना। ठीक, अमन के द्वारा कितना ऋण दिया गया है? आप यहाँ पर चाहे तो फॉर्मूला भी लिख सकते हो, ऋण की राशि गुणित छः गुणित माह बटे सौ गुणित बारह। ठीक, ऋण की राशि कितनी है? अट्ठारह हजार, छः परसेंट। भाई समझौते के अभाव में कितने प्रतिशत ब्याज दिया जाएगा? सिक्स परसेंट। कितने महीने का दिया जाएगा? छः माह का, बटे सौ गुणित बारह। ठीक, ये दो जीरो से दो जीरो काट दिए, छः दूनो बारह, दो नम अट्ठारह, नमी छः चौवन, कितना आएगा? अमन को दे ब्याज, अमन को कितना ब्याज दिया जाएगा? पाँच सौ चालीस रुपये अमन को ब्याज दिया जाएगा। अब नीचे आप लिख सकते हो, है ना, आप नीचे क्या लिख सकते हो? आप यहाँ पर लिख सकते हो नोट, आप यहाँ पर एक नोट लिख दो, साझेदारी समझौते के अभाव में भारतीय साझेदारी अधिनियम 1932 के अनुसार साझेदार द्वारा फर्म को दिए गए ऋण पर छः प्रतिशत वार्षिक की दर से ब्याज दिया जाएगा। बस आपने ऊपर कैलकुलेशन कर दिया और नीचे आपने ये नोट लिख दिया, आपका प्रश्न कंप्लीट हो गया। भाई आपने छः परसेंट किस हिसाब से दिया, इसका स्पष्टीकरण करना पड़ेगा। तो आप क्या बोल रहे हैं, साझेदारी समझौते के अभाव में भारतीय साझेदारी अधिनियम 1932 के अनुसार साझेदार द्वारा फर्म को दिए गए ऋण पर 6% वार्षिक की दर से ब्याज दिया जाएगा। बस फिनिश, आपका क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो गया। यहाँ पर अकाउंट नहीं बनाना आपको, तो बस इतना सा सवाल करना है। आपका यदि ये चार नंबर में आता है तो आप बिल्कुल बिंदास चार नंबर ला सकते हो। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन। 21 में एक और क्वेश्चन आया था, मतलब 2021 में दो क्वेश्चन आए थे भैया, है ना। एक तो 21 का मैंने पहले कराया और फिर 21 में फिर ये क्वेश्चन आया था, मतलब एक ही पेपर में दो क्वेश्चन आए थे लाभ हानि नियोजन से रिलेटेड। देख लेते हैं, एक्स और वाई दो पार्टनर है, उनका लाभ विभाजन अनुपात तीन अनुपात दो है, उनकी पूंजी है पचास हजार और तीस हजार, पूंजी पर पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज दिया जाता है। वाई को पाँच हजार रुपये वार्षिक वेतन देय है, मतलब देना है। वर्ष 2017 में वाई को वेतन देने के पूर्व एवं पूंजी पर ब्याज देने के पूर्व बारह हजार पाँच सौ रुपये का लाभ था। लाभ हानि नियोजन खाता बनाइए। ये तो अनाराम वाली बात हो गई, बेसिक बात हो गई। जब हम लाभ हानि नियोजन खाता बनाना शुरू करते हैं तो इस टाइप का ही क्वेश्चन करते हैं। लाभ, उसमें से पूंजी पर ब्याज दे दो, वेतन दे दो, जो बचा हुआ लाभ है वो उनको तीन अनुपात दो में बांट दो। मतलब ये कहीं इसमें आड़ मोड़ नहीं है, जैसे चढ़ाई आती है, घाटी आती है, उसमें जो आड़ा मोड़ रहते है इस टाइप में, ये सीधा सीधा हाईवे है, इसमें कहीं से कहीं तक कोई हमें समस्या नहीं है। आप लोग इसको कर लोगे, कर लेते हैं हम उसको, ठीक है। तो ये सवाल हम कर चुके हैं, क्योंकि हम जब इतनी कठिन कठिन क्वेश्चन कर चुके हैं तो ये तो बहुत आसान सा क्वेश्चन है इसको। लेकिन भाई हमने जब जिम्मा लिया है कि पिछले जितने भी सालों में जो क्वेश्चन आए हैं वो आपको करवाना है हल, तो हम आपको यहाँ हल करवाएंगे, छोड़ेंगे नहीं, चाहे सरल होगा उसको भी आपको यहाँ हम करके बताएंगे।
Profit and loss appropriation account. कई बार बच्चों को कंफ्यूजन रहता है कि सर हिंदी मीडियम है तो अंग्रेजी मीडियम में क्वेश्चन को कर सकते हैं कि नहीं। बिल्कुल कर सकते हो आप, अंग्रेजी में करो, उर्दू में करो, जो भी लैंग्वेज में करना हो कर सकते हो आप, स्वतंत्र हो। और मैं तो बोलता हूँ कि अंग्रेजी में क्वेश्चन को करना, अकाउंट बनाना अंग्रेजी में बहुत आसान है हिंदी की अपेक्षा, क्योंकि आप इसमें टू और बाय लिख देते हो, बहुत आसान है। और हिंदी में आप वो नियम का पालन नहीं कर पाते हो, के द्वारा, को, ये शब्द आप नहीं लिखते हो तो, तो गलत हो जाता है। और क्योंकि हर एंट्री में हम टू और बाय लिखते हैं और हिंदी में तो हम उसको पूरे नियम का पालन ही नहीं करते। ठीक, चलिए सबसे पहले क्या लिखेंगे हम, क्रेडिट साइड में क्या लेकर आते हैं, यहाँ बाय लिखा तो यहाँ पर आपको द्वारा लिखना पड़ता, बाय बैलेंस ब्राउट डाउन, इसका बैलेंस लेकर आए हम, शुद्ध लाभ लेकर आए। कितना शुद्ध लाभ है, बारह हजार पाँच सौ रुपये। ठीक, अब इसमें से हमें पूंजी पर ब्याज देना है, इधर टू लिखा जाता है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। तो इंटरेस्ट पूरा लिखने की जरूरत नहीं है, उसके I N T लिख दो, डॉट लगा दो, और कैपिटल को भी पूरा लिखने की जरूरत नहीं है। कौन कौन है, एक्स है और वाई है, इनके पूंजी पर ब्याज का कैलकुलेशन आप बाहर कर लो, है ना। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, एक्स की पूंजी कितनी है, पचास हजार। कितने परसेंट ब्याज दिया जाता है, पचास हजार गुणित पाँच बटे सौ, पाँच प्रतिशत मतलब पाँच बटे सौ, कितना हो गया, पाँच सौ गुणित पाँच पचम पच्चीस सौ। वाई की पूंजी कितनी है, तीस हजार गुणित पाँच बटे सौ, तो तीना पंजे पंद्रह सौ, पच्चीस सौ और पंद्रह सौ दोनों का आ गया, उसको अंदर लिख लो और दोनों को जोड़ के बाहर लिख दो, दो तीन और एक चार, दोनों को हमने जोड़ दिया। अब और क्या देना है, वाई को वेतन देना है, तो क्या लिखेंगे, सैलरी to Y, Y को वेतन देना है ना, कितना देना है, पाँच हजार रुपये वार्षिक। अब यहाँ पर हमें ये देखना है कि वो उसको मासिक हर मंथली दिया जाता है कि वर्ष भर का दिया जाता है। पाँच हजार रुपये उसको वार्षिक दिया जाता है। बस अब क्या करना है, आपकी एंट्रियां हो गई। बैलेंस कैसे निकालते हैं आपको मालूम ही, किसी भी खाते का शेष कैसे निकाला जाता है, दोनों पक्ष का टोटल करो, बड़ी रकम में से छोटी रकम घटा दो, दोनों पक्ष का टोटल करेंगे। क्रेडिट पक्ष का टोटल बारह पाँच सौ और डेबिट पक्ष का टोटल कितना आ रहा है, चार और पाँच नौ हजार। बड़ी रकम किधर है, क्रेडिट में बारह पाँच सौ, तो उस बारह पाँच सौ को आप दोनों साइड में लिख दो पहले, तो आपका ये काम खत्म हो गया। आप घटा दो, कितना बचा, बारह में से नौ गया तीन, तीन हजार पाँच सौ। अब जिधर कम है उधर तीन हजार पाँच सौ लिख दोगे तो बारह पाँच सौ दोनों साइड हो गया। ये क्या आया, ये आया आपका लाभ। ये जो शुद्ध लाभ था, शुद्ध लाभ में से आपने पूंजी पर ब्याज दे दिया, वेतन दे दिया। अब जो लाभ बचा, इस लाभ को आपको बांटना है। किस रेशो में बांटना है, इस लाभ को आपको प्रश्न में जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो दिया गया है उस रेशो में बांटना है। तो x अनुपात y कितना दिया गया है, तीन अनुपात दो दिया गया है, मतलब x का तीन और y का दो। तो x का कितना आएगा लाभ, पैंतीस सौ गुणित x का हिस्सा तीन और टोटल हिस्से पाँच, पाँच सात पैंतीस, सात तिया इक्कीस सौ। इसी प्रकार से y का पैंतीस सौ गुणित y का हिस्सा दो बटे पाँच, पाँच सात पैंतीस, सात दोनों चौदह सौ रुपये, इक्कीस और चौदह, तो x के हिस्से में आया इक्कीस सौ और y के हिस्से में आया चौदह सौ। ये अंदर ही लिखा जाता है, उसको बाहर लिखने की जरूरत नहीं। कई बार बच्चे क्या गलती करते हैं, पैंतीस सौ ये भी लिख दिया और ये जो आपने एक्स और वाई का निकाला वो भी यहाँ लिख देते हैं, तो, तो फिर आपका सवाल गलत हो जाएगा, क्योंकि पैंतीस सौ पैंतीस सौ आपका डबल हो जाएगा। भाई इस पैंतीस सौ को आपने दोनों में बांटा है, इसको अंडरस्टूड है, ये अंदर ही रहेगा, ये बाहर नहीं आएगा वो। यहाँ लिखेंगे transfer to, transfer to partners capital account. ये लिख भी सकते हो, नहीं भी लिख सकते हो, ठीक है। आपको 99 नंबर लाना है तो आप लिख दो।
ठीक है ना। जितना हम क्लियर क्लियरिटी लाते जाएंगे उतने हम हंड्रेड के पास पहुंचते जाएंगे। बहुत सरल था, अब इसको ज़्यादा समझाने की जरूरत नहीं। चलिए अब 2020 पर आते हैं। 21 के बाद हम आ गए कहाँ पर, 2020 पर। 22 का कर लिया, 21 का कर लिया, 21 में दो, अब 20 में आ गए। 20 में कौन सा क्वेश्चन आया भैया, देखो 20 में आया रवि और रोहित बराबर के साझेदार हैं, वे दो पार्टनर है रवि और रोहित। अब यहाँ पर ये बराबर शब्द है ना, ये अनुपात है। तो पिछले प्रश्न में क्या था, लाभ हानि विभाजन अनुपात तीन अनुपात दो था। अब यहाँ पर इनका अनुपात क्या है, बराबर है। बराबर का मतलब यहाँ पर यदि मैं इसको काट के एक अनुपात एक लिख दूं तो गलत नहीं है, है ना। रवि और रोहित एक अनुपात एक के साझेदार हैं, उनकी पूंजी भाई, क्योंकि प्रश्न के अंदर कुछ ना कुछ तो खट्टा मीठा डालना पड़ेगा ना, नहीं तो आप तो सीधे सीधे बहुत आसानी से हल कर दोगे। तो बराबर मतलब अब यहाँ दिमाग लगाओ, बराबर मतलब एक अनुपात एक। उनकी पूंजी है चालीस हजार और अस्सी हजार। वर्ष के अंत में खाते तैयार करने के बाद, भाई वर्ष का अंत हो गया, खाते तैयार भी हो गए, उसके बाद में पता चला यहाँ पर मानवीय भूल आ गई कि साझेदारों को पूंजी पर पाँच प्रतिशत ब्याज नहीं दिया गया, पाँच प्रतिशत वार्षिक की दर से उनको ब्याज नहीं दिया गया, जबकि संलेख में साझेदारी समझौते में देना तय था। अब आप क्या चिट्ठा बदलोगे, खाते बदलोगे क्या, उसमें काटा पीटी करोगे? यह तय किया गया कि अगले वर्ष के आरंभ में एक समायोजन प्रविष्टि तैयार की जाए और गलती को सुधार कर लिया जाए। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी मैं आपको अभी लास्ट लास्ट वाला जो नौ या दस नंबर का वीडियो होगा, है ना, पार्ट नाइन या टेन, उसमें मैं इस टाइप का क्वेश्चन करा चुका हूँ, पर आज और करवा देता हूँ मैं। देखो इसमें क्या करना पड़ेगा हमें, हमें सबसे पहले तो हम्म, प्रश्न में कुछ छूट रहा है। रवि और रोहित बराबर के साझेदार है, उनकी पूंजी चालीस है। वर्ष के अंत में खाते तैयार करने के बाद पता चला कि साझेदारों को पूंजी पर पाँच ब्याज नहीं दिया गया, जबकि संलेख में देना तय था। अगले वर्ष के आरंभ में समायोजन प्रविष्टि के जाए समायोजन प्रविष्टि कीजिए। तो यहाँ पर हम्म, कुछ गड़बड़ हो रही है, हम्म, इसमें लाभ क्या होगा, हाँ ठीक है, कोई गड़बड़ नहीं है, कोई गड़बड़ नहीं है। हम टेबल बना लेते हैं। हम्म, जनरल प्रविष्टि के लिए जगह छोड़ दूँ, इतनी बड़ी टेबल है। एक एडजस्टमेंट टेबल बनाना है हमें, ठीक। छोटी सी टेबल बनेगी, छोटा सा घर बनाएंगे हम। इसमें सबसे पहले लिखेंगे पार्टनर्स नेम, दो ही पार्टनर है हमारे, रवि और रोहित। फिर है पेड, पेबल, डेबिट और क्रेडिट। बस देखो, समझ लो आप उसको। सबसे पहले ऊपर हम लिखेंगे एडजस्टमेंट टेबल, समायोजन के लिए हम टेबल बना रहे हैं, कोई खाता नहीं है। यहां लिखेंगे हम पार्टनर, मतलब साझेदार का नाम आएगा। फिर यहां लिखा जाएगा, पहले चलो साझेदारों के नाम लिख लेते हैं। एक्स, एक्स ही आ रहा है यार, कौन है? रवि और रोहित, रवि और रोहित। कोई समस्या इसमें कहीं से कहीं तक नहीं। अब आ रहा है पेड। पेड मतलब उनको भुगतान, उनके खाते में पैसा चला गया गलती से, उनके खाते में पैसा गलती से चला गया, वो कहलाता है paid. Payable, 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 able मतलब योग्य, पे मतलब पाने के योग्य कितने थे, मतलब उनको कितना मिलना चाहिए था। और फिर हम यहाँ लिखेंगे डेबिट और यहाँ लिखेंगे क्रेडिट। ठीक, अब चलिए सबसे पहले तो हम निकाल लेते हैं कि रवि को पूंजी पर ब्याज कितना मिलना था, तो उसकी पूंजी है चालीस हजार और उसका पाँच प्रतिशत ब्याज मिलना था, चारा पंजे बीस मतलब दो हजार रुपये। रवि को कितना ब्याज देना था? दो हजार देना था। और रोहित, रोहित की पूंजी है अस्सी हजार, उसका पाँच प्रतिशत आटा पंजे चालीस, मतलब रोहित को ब्याज मिलना चाहिए था चार हजार रुपये। पेबल, पेबल मतलब वो इतना पाने के योग्य थे। रवि कितना पाने के योग्य था? चार हजार ब्याज और आठ हजार रुपये रोहित पाने के योग्य था, लेकिन ये नहीं दिया गया। अब यही जो ब्याज था टोटल कितना हो गया? बारह हजार। ये बारह हजार नहीं दिया और ये लाभ में जुड़ गया, और लाभ में जुड़ के लाभ को किस अनुपात में बांटा उन्होंने? बराबर बराबर। इसका मतलब बारह हजार उनमें कैसे बढ़ गया? छः हजार रवि को मिल गया और छः हजार रुपये रोहित को मिल गया। ये उनके खातों में चला गया जबकि ये उनके खातों में जाना था। अब इसको आप डेबिट समझ लो, इसको आप क्रेडिट समझ लो। जो बड़ी रकम होगी और जितना ज्यादा होगा वो डेबिट। इधर छह हजार इसके खाते में चला गया जबकि जाना था कितना? चार हजार, मतलब दो हजार रुपये ज्यादा हो गया, तो दो हजार रुपये से इसके खाते में से निकाल लो, मतलब उसके खाते को आप डेबिट कर दो। आपकी पासबुक को समझ लो, आपकी पासबुक में यदि पैसा ज़्यादा चला गया तो आप पैसा निकालोगे। तो रवि को छः हजार मिल गया जबकि मिलना था चार हजार, दो हजार ज़्यादा उसके खाते में जमा हो गया, तो दो हजार रुपये उसके खाते से क्या कर लो, डेबिट कर लो। रोहित को आठ हजार मिलना था और उसके खाते में कितने गए? छः हजार ही गए। तो छः हजार उसके खाते में गए जबकि उसको मिलना कितना था? आठ हजार, मतलब दो हजार रुपये उसको कम मिले। तो उसके खाते में हम क्या करेंगे, हमारे खाते में यदि पैसा कम गया तो दो हजार रुपये जमा करेंगे। इसका मतलब दो हजार रुपये से रवि का खाता क्या हो गया? क्रेडिट हो गया। एक का खाता दो हजार से डेबिट और दूसरे का खाता दो हजार से क्रेडिट, बराबर समायोजन प्रविष्टि। यहाँ पर हमारा जो है ये दोनों का बराबर आना चाहिए, ठीक। बस अब आप इसकी समायोजन प्रविष्टि कर लो। क्या होगी समायोजन प्रविष्टि? फॉर्मेट में बताऊं क्या? आप उसको यदि फॉर्मेट में करना चाहो तो फॉर्मेट में करोगे तो ज़्यादा बेटर है।
क्योंकि एग्जाम में आपको ज़्यादा नंबर लाना है तो उसको थोड़ा सा एक जो फॉर्मेट दिया गया है उसमें करना ही पड़ेगा, है ना, क्योंकि जर्नल एंट्री का एक फॉर्मेट दिया है, उस फॉर्मेट में करना पड़ेगा। एडजस्टमेंट एंट्री, ये है डेट, पर्टिकुलर, एलएफ, डेबिट और क्रेडिट, ये है फॉर्मेट। ये वर्ष के अंत में हम एंट्री कर रहे हैं, है ना। तो क्या होगा, रवि का खाता डेबिट हो रहा है तो रवि डेबिट टू रोहित, दो हजार रुपये रवि को डेबिट किया और दो हजार रुपये रोहित के खाते में क्रेडिट किया। एडजस्ट, एडजस्टमेंट एंट्री, बस आप इसको ऐसा भी कर सकते हो, और ज़्यादा जितना सजाना हो आप सजा सकते हो। ये हो गया भैया। अब यहाँ यदि वर्ष दिया रहता तो हम कब कर रहे हैं, वर्ष के प्रारंभ में, है ना। तो वर्ष का प्रारंभ यदि तारीख दी रहती तो हम तारीख लिख देते हैं। ये है हमारा क्वेश्चन, वेरी सिंपल है। ये क्वेश्चन आपको पहले एडजस्टमेंट टेबल बनाना है और उसके बाद में आपको डेबिट और क्रेडिट करना है। भाई मेन सार तो उसका ये है, मेन सार जो है, मेन निचोड़ जो है वो है ये है, ठीक है। तो आज हमने कहाँ तक कर लिया, 2020 तक कर लिया है हमने, 22, 21 और 20, 3 साल हमने कंप्लीट कर लिए। अब अगले वीडियो में फिर मैं आपको 2011 तक के क्वेश्चन कराने वाला हूँ, और ये क्वेश्चन आप लोगों ने कर लिए ना, फिर आपको कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं। आपके 4 नंबर में 101% गारंटी देता हूँ कि आप क्वेश्चन करके आ जाओगे, लाभ हानि नियोजन खाते का क्वेश्चन करके आ जाओगे।
ठीक है, तो 2022, 21 और 20 ये हो गया। 19 में तो आया नहीं है, 19 में थ्योरी आई थी तो 19 आया नहीं है। हम फिर कल जो देखेंगे 18 से करेंगे, 18, 17, 16, ठीक है भाई। और मैं तो आगे और पढ़ा दूंगा, लेकिन 45 मिनट बहुत है। ये एक साइकोलॉजी होती है, किसी भी सब्जेक्ट को आप 40 मिनट समझ सकते हो, इससे ज़्यादा फिर ऊपर जाता है वो। इसलिए आज के लिए इतना काफ़ी है, है ना। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। आप लोगों को वीडियो यदि अच्छा लगता हो तो आप उसको लाइक ज़रूर करो, और नए बच्चा है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। भाई कई बार व्हाट्सएप पे ऐसे फालतू फालतू मैसेज आते हैं, हम उसको बिना पढ़े हम शेयर कर देते हैं। तो भैया ये तो काम की चीज़ है, फ्री में मिल रही है, सीखने को मिल रही है। जो बच्चा ट्यूशन नहीं जा सकता उसको घर बैठे मिल रही है, तो उसको शेयर करने में क्या जाता है, ज़रूर शेयर करना चाहिए। ठीक है, तो फिर अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।